बीएसपी के कार्यकर्ता ने वो खबर आज लिखी है जिसे सुनकर व सोचकर बीएसपी के जो विपक्षी पार्टी है उसकी तो नींद उड़ चुकी है। और आज वो खबर हम बताएंगे कि अगर असल में इनकम टैक्स, ईडी और सीबीआई किसी के पीछे जांच लगाती है तो उसका क्या हासिल होता है, और यदि यह जांच बीजेपी के पीछे लग जाए तो इस समय बीजेपी इतने नीचे स्तर तक जा सकती है कि वो चुनाव लड़ने तक उसके पास पैसा नहीं बचेगा। आप इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। आपको वो खबर आज बताएंगे। ब्रेकिंग न्यूज न्यूज़ 24 से है कि 4 करोड़ रुपए की हेराफेरी हुई है। आपको सुनने में सिर्फ 4 करोड़ रुपए हो रहा होगा, लेकिन ये जो न्यूज़ वाले जानते हैं उनके लिए 4 करोड़ है, बाकी कितना क्या हुआ होगा ये जनता भली भांति जानती है। और आपको वो खबर आज बताएंगे। गौरव पाल जी इस समय लगातार बसपा की रैलियां कवर कर रहे हैं और उन्होंने लिखा कि Akash Anand को लेकर के मुस्लिम समाज एक तरफा बीएसपी की तरफ आ रहा है, और आज Akash Anand ने किस तरह से अखिलेश यादव की पोल खोली है वो आज सुनना चाहिए और आपको समझना भी चाहिए उस पर। ऐसे बहुत सारे खबरें हैं, बहुत सारे पोस्टर हमारे पास है जो आपको दिखाएंगे। Akash Anand जी ने खुद ये साझा किया है, ये न्यूज़ जो आपको बताएंगे हम, ये साझा किया है और ये बहुत बड़ी खबर है, ये बुलंदशहर की खबर है जो आपको बताएंगे। लेकिन यूपी के बरेली की खबर भी आज आपको बताएंगे, बड़ी खबर है, जरूरी खबर है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं आज की। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। साथियों, लगातार बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर Akash Anand लगातार रैलियां कर रहे हैं और उस रैली का प्रभाव ये है कि बहुजन समाज दबा कुचला SC ST OBC general category के जितने भी बीएसपी के चाहने वाले लोग हैं उनके अंदर एक नया जोश पैदा हो रहा है, नई उत्साह पैदा हो रही है। राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर Akash Anand बीएसपी के लगातार जितनी रैलियां कर रहे हैं उस रैलियों में लोगों का जनसंख्या बढ़ता ही नजर आ रहा है। नगीना में जो रैली हुई थी उसके बाद बुलंदशहर और रायबरेली, इन सभी जगहों पर जितनी भी रैलियां हुई है उसमें लाखों की तादाद में भीड़ थी। लेकिन मजाल है ये टीवी अखबार आपको दिखा दे, ये टीवी अखबार आपकी रैलियां नहीं, आपकी फोटो तक नहीं दिखाएगा। मैं फिर कह रहा हूं, बहुजन समाज के जितने भी नेता हैं उन्हें सोशल मीडिया वालों का ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए।
आज यदि सोशल मीडिया पर लगातार बहुजन समाज के नेता आते दिखाई देते, बातचीत करते, उन्हें यूट्यूबर ना समझते तो आज शायद बहुत ज़्यादा फेमस होते। मैं सच्चाई के साथ बता रहा हूँ। और सबसे बड़ी कमी बहुजन समाज के नेताओं में यही है कि वो अपना फेम सोशल मीडिया को नहीं बताना चाहते हैं। वो टीवी अखबार के चक्कर में रहते हैं, लेकिन टीवी अखबार उनकी एक भी फोटो या एक भी रैलियां नहीं कवर करती है। टीवी अखबार में बैठे जो लोग हैं वो किसी न किसी विचारधारा से ग्रस्त होते हैं और वो चाहते हैं कि ऐसे लोगों की रैलियां ना दिखाई जाए। खैर, ये तस्वीर आप देखिए, लाखों की तादाद है बरेली में। बहुत सारे लोग आए हुए थे, औरतों की भागीदारी ज़्यादा थी, नए लड़के, युवाओं, बुजुर्गों की भागीदारी। ये देखिए कितनी बड़ी जनसैलाब है, शायद अब तक की बसपा की सबसे बड़ी रैली ये थी, यकीन माने। और कितनी खबर आपको बताएं, लगातार बहुजन समाज की वो खबरें ही बता देंगे जो दलित पिछड़े आदिवासियों पर अत्याचार भी होता है। आप समझने की कोशिश कीजिए। एक तरफ तो हमारे नेता संसद में और विधानसभा में जाने के लिए बिल्कुल उतावले हो रहे हैं और लगातार बहुजन समाज पर अत्याचार हो रहा है, उस पर भी बोलना चाहिए उन्हें, जरूरी खबर है ये भी। सोचिए, मंजीत सिंह नौटियाल भीम आर्मी जय भीम संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। इन्होंने आज एक ट्वीट साझा किया है जिसे लेकर के बहुजन समाज को सुनना चाहिए। बहुत ही ये शर्मिंदगी वाली ट्वीट है कि जहां पर मोदी जी लगातार कहते हैं दलित पिछड़े आदिवासी मेरे सबसे प्रिय हैं और उन्हीं पर अत्याचार हो रहा है। और सोचिए, मेरठ में बसपा का समीकरण ही भाजपा का असली टेंशन है। सोचिए, बसपा का असली जो समीकरण बना है वो भाजपा के लिए बड़ा टेंशन है। ये एक न्यूज़ वालों ने छापा है। सोचिए, एक कटिंग जो मेरे पास मिली है, इसे देवव्रत त्यागी जी को जो चुनाव मैदान में उतारा गया उसको लेकर के बीजेपी वाले बहुत ज़्यादा परेशान हैं और कहीं ना कहीं बीजेपी की टक्कर सिर्फ और सिर्फ बीएसपी कर रही है। ये बड़ी खबर है। और जो लोग कहते थे कि Akash Anand चुनावी मैदान में अभी उतरते नहीं हैं, वो एसी में बैठकर राजनीति करते हैं। मैं चार पाँच सौ वीडियो बना चुका हूँ न्यूज़ वाली, तो उसमें लगातार मैं जब ट्विटर पर जाता तो यही चीज़ देखता हूँ। लेकिन आज जब से वो रैलियाँ करना शुरू कर चुके हैं, कुछ ऐसे नेता हैं जो बीएसपी को नहीं चाहते हैं, बहुजन समाज को नहीं चाहते, और वो कह रहे हैं कि Akash Anand को बोलना नहीं आता। पहले कहते थे वो घर से बाहर नहीं निकलते हैं, असल में टेंशन बढ़ा रहे हैं Akash Anand.
इन जितने भी बीएसपी के विपक्षी पार्टी हैं उनका टेंशन बढ़ रहा है और कहीं ना कहीं आने वाले 2027 के अच्छे खासे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के नज़र में मुझे आ रहे हैं, जिस तरह से वो इस समय लोकसभा चुनाव में मेहनत कर रहे हैं। अगर हर खबर की बात की जाए तो वो बीएसपी का कार्यकर्ता कौन है जिसने ट्वीट लिखा और उससे पूरे विपक्षियों की नींद उड़ने वाली है। सोचिए, उसने लिखा कि जो लोग पहले कहते थे कि बीएसपी कहीं दिखाई नहीं दे रही है, वो अब कह रहे हैं कि बीएसपी दिखाई दे रही है, बीजेपी को हराना है इसलिए बीएसपी कहीं लड़े ही मत। सोचिए, कहीं चुनाव मत लड़े। साथियों, ऐसा जातिवादों से सावधान रहें। ये लोग बीएसपी को खत्म करके आपको राजनीतिक रूप से अछूत बनाना चाहते हैं। बीएसपी ही हमारा घर है, जागो। सोचिए, बीएसपी के साथ ब्राह्मण समाज बहुत ज्यादा है। जो ब्राह्मण समाज समझ रहा है कि लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, इन सभी जगह पर अगर बसपा न होती तो शायद आज ब्राह्मण समाज नहीं पहुंच पाता। लगातार ब्राह्मण समाज को पहुंचाने वाली बहुजन समाज पार्टी है। हर खबर पर आपकी नजर होगी। सोचिए, चार करोड़ रुपए से ज्यादा बरामद किए गए हैं। ईडी इनकम टैक्स अगर छापा मारे तो सबसे पहले बीजेपी वालों के पास मारे। सोचिए, तांबरम रेलवे स्टेशन पर चार करोड़ कैश बरामद, हिरासत में बीजेपी वर्कर सहित तीन लोग। सोचिए, ये पैसे कहां से इनके पास आ जाते हैं। और सोचिए, गौरव पाल ने लिखा कि मुस्लिम समाज को लेकर Akash आनंद का अखिलेश यादव पर तीखा प्रहार, हमला। अखिलेश यादव ने टोपी पहनाकर जनता को टोपी पहनाई है। मुस्लिम समाज का एक तरफा वोट लिया और चुप बैठकर उन पर होते अत्याचार देखते रहे Akash Anand. और Akash Anand ने बहुत बातें कही है मुस्लिम समाज और अखिलेश यादव को लेकर के। उन्होंने बताया कि सिर्फ वोट लेने के लिए मुस्लिम समाज को अपना भाई बताते हैं। अगर दंगा कहीं हो जाए तो सबसे पहले आगे उन्हें कर देते हैं और टोपी पहना के वोट लेने का काम वो करते हैं। सिर्फ मुसलमानों पर लगातार अत्याचार हो रहा है, उसको लेकर के अखिलेश यादव एक शब्द तक नहीं बोलते हैं। और एक बार मैं फिर इस तस्वीर को दिखाऊंगा और आप लोगों को देखना चाहिए। तस्वीर देखिए, कितनी भव्य तस्वीर है। यहाँ लाखों लोगों की जनसंख्या बताई जा रही अनुमान है। और Akash Anand ने क्या साझा किया है सुनिए। बीएसपी के सभी पदाधिकारी, समर्थकों और कार्यकर्ताओं का बुलंदशहर लोकसभा के सभी लोगों के समर्थन और जोश के लिए धन्यवाद। बीएसपी के बुलंदशहर लोकसभा उम्मीदवार श्री गिरीश चंद्र जाटव जी को भारी मतों से चुनकर जीतकर लोकसभा में भेजना है। जय भीम, जय भारत। ये तो बड़ी खबर है। आपको बताते हैं, यूपी में आज बरेली में एक बड़ा जनसैलाब था बीएसपी का, और क्या हुआ वहां पर आपको बताते हैं। आज यूपी के बरेली में बसपा के राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर Akash Anand जी की जनसभा होने से पहले मैदान खचाखच भरा चुका था।
जनता अब उनकी आवाज़ सुनने का इंतजार कर रही थी। थोड़ी ही देर में Akash Anand जी जनसभा को संबोधित करने पहुंचेंगे। सोचिए ये उस समय का है जब पहुंचने वाले थे। उससे पहले तस्वीर देखिए, बिल्कुल खचाखच मैदान था। और फिर गौरवपाल ने लिखा कि बरेली में बसपा की रैली नहीं रैला था, इतनी भीड़ थी बसपा की। ये तस्वीर आप देख सकते हैं। और मैं शुक्रगुजार करूंगा मंजीत सिंह नौटियाल का, जो लगातार बहुजनों पर हो रहे अत्याचार को लेकर लगातार आवाज़ उठा रहे हैं। हम तो इस जुल्म को ख़त्म करना चाहते हैं, मगर आप साथ दें तो। कानपुर देहात थाना भोगनीपुर क्षेत्र के ग्राम मावर मजार के पास ट्रक ड्राइवर ने दलित ट्रक क्लीनर को इसलिए बेरहमी से पीटा कि उसने अपने बकाया पैसे मांगा था। इकतीस मार्च से आज आठ अप्रैल है। मामले को तत्काल संगठन में लेकर कठोर गरबे की जय। हम यह जुल्म किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं करेंगे। सोचिए, मंजीत सिंह नौटियाल का लिखना है। लगातार मैं कह रहा हूं, दलित पिछड़े आदिवासियों के साथ ये जो है मैदान में उतर चुके हैं और दलित पिछड़े आदिवासी गरीब समुदाय के लोगों का आवाज़ बन रहे हैं, किसानों की आवाज़ बन रहे हैं। और एक पेपर की कटिंग है मेरे पास देवव्रत त्यागी को लेकर के, इसमें साफ साफ ये लिखा हुआ है कि मेरठ में बसपा का समीकरण ही भाजपा की असली टेंशन है। देवव्रत त्यागी को मिली हाजी याकूब परिवार का साथ। हाजी फिरोज बोले, मेरठ में हाथी ही रौंद सकता है कमल। सोचिए, हाथी ही रौंद सकता है कमल। ये बड़ी खबर है और तमाम उन खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, बहुजन समाज का चैनल है, इसे आगे बढ़ाने में जरूर मदद कीजिएगा। आज के इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। मिलेंगे एक और खबर, एक नए टॉपिक, नए सामाजिक मुद्दों के साथ। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।